है गुद मॉरिंग टो आल आफ यू अज हम भीले शाइड डिशान में मोडलिंग नॉज तॉर्श इन मॉस्पेट पड़ेंगे तू प्राइमरी कंट्लीट सब्सक्राइब सब्सक्राइब कट्राइब सब्सक्राइब स nous ठीक है और रिलेजिंग उप जाइट न चैनल थे खर्माल नोई इस कनेक्टेट विर्थ दा केरियर विद्ध करेंट रहां तर्माल वाइस कनेक्टेट विद्धा कैरियर्स करेंट रूदिए एडर था स्मॉल सिंगनल और लाज सिंगनल डवाइस मॉडल केमाड़ एड़कर विट्वी इंदा सूर्स एंद्रेय ठीक है because the noise source contributes to the total current as on figure ठीक है source और ड्रेयन की बीच में source and rain की बीच में तीन दा सूर्स एंद्रेयन की बीच में current source can be model होता connect होता ठीक है एह फिगर भी दिखाए गया है इस contribute to the total current source in figure फिगर वह और दिखा गया है यह घेट्ट टर्मिनल्स एक सोट इन दफे गयर करेंट सोर्च के स्विच में देखेक सब्सक्राइब रहे से बीचे कर्एंट स्टैक्र टिछल ट्रक होता है मौसिट टर्मिनट्ल से और यहां पर करेंट्ट्बाइंस सर्काइब इन पॉर्टेश पधा स्वार्दा स्मॉल अपoquिट In saturation region यह voltage का यह ड्रैन एह सूर्स यह गेट गेट तर्मलेस पर यहां पर voltage connect होता है ठीक है मानस प्लस voltage लगा हूए भी है यह है यह गेट यह ड्रैन एह सूर्स ठीक है यह है इसका diagram तो कि इसे में continue देखा अब इसके esak निकालने के लिए करेंट सूर्स किलिए करेंट सूर्स कीनकालने की सपेक्टल एंसिटी को निकालने की स्थांट कर लोगता है और क्ली ओमेक रेजन की लिए 4KT upon RFET and saturation region में 8KTGM upon 3 8KTGM upon 3 होता है clear we are RFET क्या है देखो जी लखा है मैंने RFET है equivalent FET resistance यह कहला था equivalent FET के लिए resistance and K क्या है temperature है T sorry T है temperature and degree Kelvin होता है K क्या है Boltzeman constant GM देखो यह GM term use हुआ है GM GM क्या है small signal transconductance सब्टर्म्स बता दी मैंने अब इन ओमेक रीजन and saturation region flicker noise currents characterized by spectral density flicker noise के लिए क्या होती वाइट noise के लिए होगा है यह flicker noise के लिए flicker noise के लिए इसको डिमेट करते है SIF से इसकी spectral density निकालने का फार्मुला यह होता है SIF क्वेश्ट लिए 2KF KDS IDQ upon COX L square F इसकी spectral density निकालते है calculate करते है तेक है और इसको IDQ क्या है है हां को यह लिखा हुआ है क्यूसेंट current कोशेंट current IDQ क्या है फ्लीकर noise coefficients and L KDS और COX जो पने यूज़ कर रहे सब MOSFET model parameters है clear and the spectral density of noise current source it can be driving SIF and SIW और किसकी spectral density आपने हैं निकालते हैं कैसे निकालती SIW plus SIF इन दोनों को add कर दें तो अपनी spectral current density of noise current source निकालाती है ठीक है जो noise current source आपने कल्यूट कर रहे हैं वह इससे अपनी calculate होए आती है स्पेक्टर current density of noise current source के लिए SIW plus SIF से clear यह था अपना noise source in MOSFET modeling noise source in MOSFET ठीक है इसमे एक चीज़ और है इसी बाए यह होता है इन्दा इन्दा फ्रिक्वेंसी बेंड एप बन एप टू आर्मस noise current source can be determined from the spectral density जिए निए निकालने के लिए इसको कैसे निकालते हैं आई आई एन बीसे करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं रूड नकाल दे इसकी spectral density आप करेंड निकलाती थी ठीक है current source के लिए and the noted that it is noted that if we define आर्मस फ्लीकर नोइस and white noise current by square root of the integral of the spectral density white noise और फ्लीकर नोइस के लिए अब स्पेक्टर निकालते है current के लिए तो क्या होता है square root of integral जो current source है जो इतनी आर्मस नोइस white noise का noise square root of the integral करते है square root of the integral कर देते हैं तो इसकी फिलेकर noise white noise निकलाते है IWB कुष्टू F1 F2 SIWDF का root निकाल दें और ऐसा IFB निकालें integration of SIFDF का square root कर दें तो IFB फिलेकर नोइस निकलाता ठीक है हैंस INB तो निकालें पनसका INB कुष्टू तो root of I square WB plus I square FB से calculate हो जाता है clear यह अपना आज derivation complete हुआ